Hello everyone, welcome to UPSCites IAS. ये अपनी सीरीज है PRE-SHORTS AGRICULTURE। इसका फर्स्ट टॉपिक है basmati rice. जो India है अपना वो world's largest exporter of basmati rice. Basmati rice का लार्जेस्ट एक्सपोर्टर देखा जाए वर्ल्ड में तो India है, and largest exporter of rice in the world. और राइस, टोटल राइस भी देखा जाए तो उसका भी सबसे बड़ा एक्सपोर्टर India ही है वर्ल्ड में, है ना। तो चाहे एक्सपोर्ट हम राइस का कर रहे हो चाहे हम basmati rice का कर रहे हो, तो वर्ल्ड में अगर एक्सपोर्टर की बात की जाए तो India की फर्स्ट पोजीशन है। लेकिन अगर हम राइस प्रोड्यूसर की बात करते हैं कि वर्ल्ड में लार्जेस्ट राइस प्रोड्यूसर कौन सा कंट्री है, तो वो है चाइना, और सेकंड पोजीशन है India की राइस प्रोड्यूसर में। लेकिन एक्सपोर्टर में किसकी पोजीशन है? India की है, और प्रोड्यूस करता है चाइना। ये जो क्वेश्चन है ये 2019 में सिंपल सा क्वेश्चन भी पूछ लिया था upsc ने कि राइस एक्सपोर्टर लार्जेस्ट कंट्री कौन सा है। ऑप्शन दिए हुए थे India, चाइना, ऐसे करके। सिंपल क्वेश्चन था, फैक्चुअल क्वेश्चन था। तो हमें थोड़ा थोड़ा ये भी ध्यान रखना है कि कई बार बहुत ही ईजी क्वेश्चन पूछ लेता है upsc और ये फैक्चुअल होते हैं, हम सोचते हैं फैक्चुअल नहीं पूछता upsc, बट अभी कंसेप्ट और फैक्चुअल दोनों ही पूछ लेता है, है ना। और India ने अभी ये इश्यू था थोड़े टाइम पहले basmati rice से रिलेटेड कि India ने अप्लाई किया था ईयू, ईयू को, यूरोपियन यूनियन को जीआई के लिए, प्रोटेक्टेड ज्योग्राफिकल इंडिकेशन के लिए, कि हमारा जो basmati rice है उसको पीजीआई स्टेटस मिलना चाहिए ईयू कंट्रीज़ के थ्रू, है ना। वहाँ पे हम अपना ईजिली हमें स्टेटस मिल जाए और वहाँ पे हम एक्सपोर्ट कर सकें अपना प्रोडक्ट। बट पाकिस्तान ने अपोज किया क्योंकि पाकिस्तान के भी कुछ एरियाज़ हैं जो पाकिस्तान में पंजाब वाला एरिया है, चेनाब वाली रिवर, वहाँ पे रावी चेनाब, उस वाले एरिया में होता है वहाँ पे। बट India के जो मेजर सेवन स्टेट्स हैं मेनली, वहाँ पे सबसे ज़्यादा मतलब basmati rice होता है, तो हमने अप्लाई किया था और अपना एक्सेप्ट हो गया, इसलिए ये न्यूज़ में था। और ये जो अपना है basmati rice, ये इंडो गंजेटिक प्लेन जो है यहाँ पे मोस्टली होता है। जैसे ये मेनली सेवन हमारे स्टेट्स हैं, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, वेस्टर्न उत्तर प्रदेश है, दिल्ली है, जम्मू कश्मीर है। ये जो पूरा का पूरा रीजन है अपना, ये वाला यहाँ पे पूरा यहाँ पे होता है basmati rice. और अपने को फिर जो सेवन मेनली स्टेट्स हैं एपिडा को जीआई स्टेटस मिला हुआ है। basmati rice अपने दूसरे स्टेट्स में भी होता है, जैसे एमपी में होता है, बट मेनली मतलब सेवन स्टेट्स में ही होता है। India का जो राइस एक्सपोर्ट्स है for non basmati is more than basmati by volume. तो जो पूरा टोटल हम जैसे राइस एक्सपोर्ट करते हैं उसमें जो नॉन बासमती का एक्सपोर्ट होता है हमारा, वो अगर वॉल्यूम वाइज देखें, क्वांटिटी वाइज देखें तो नॉन बासमती का ज़्यादा है बासमती की बजाय, है ना। दूसरा जो चावल है बासमती के अलावा वो हम ज़्यादा एक्सपोर्ट करते हैं बाई वॉल्यूम में, but less than basmati by value. तो बासमती जो राइस होता है वो महंगा होता है, उसकी वैल्यू ज़्यादा होती है, तो इस वजह से बाई वैल्यू देखा जाए तो बासमती ज़्यादा है, बट बाई वॉल्यूम देखा जाए तो एक्सपोर्ट किसका होता है, नॉन बासमती का ज़्यादा होता है। फिर नेक्स्ट न्यूज़ है बायोधान। बायोधान क्या होता है, ये आयरन रिच रेड राइस है, है ना। इसमें आयरन की क्वांटिटी ज़्यादा होती है, इसका कलर जो होता है रेड कलर का होता है ये। और मोस्ट होता कहाँ पे, ये ब्रह्मपुत्रा वैली असम में होता है, वहाँ पे होता है बायो बायोधान।
और ये इसमें इसमें क्या होता है कि इसमें एक एंथोसाइनिन करके कंपोनेंट होता है जिसकी वजह से इसका कलर होता है रेड कलर, और इसकी न्यूट्रिएंट वैल्यू जो होती है वो भी दूसरे जो राइस हैं उनकी बजाय ज़्यादा अच्छी होती है। और ये जो राइस है इसमें कोई केमिकल फर्टिलाइज़र यूज़ नहीं होता, और ये जो एस एम ईज फूड कल्चर उसका एक मेजर पार्ट है। ये न्यूज़ में इसलिए था कि एक्सपोर्ट किया है हमने यूएसए को, फर्स्ट कंसाइनमेंट गया था अभी यूएसए, तो इस वजह से बाओ धान जो है न्यूज़ में था। आयरन रिच होता है, रेड कलर होता है, असम में होता है, एंड इसका जो रेड कलर होता है वो एंथोसाइनिन कंपोनेंट की वजह से होता है, और इसमें कि इसकी न्यूट्रिएंट वैल्यू भी ज़्यादा होती है। And thank you so much.